Hello guys what's up welcome back to my channel my name is Shweta और आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ मीशो से ये इतनी सारी ज्वेलरी। मैं मीशो की ज्वेलरी पर एक वीडियो पहले भी बना चुकी हूँ बट उस पर मुझे एक कमेंट आया था कि आपकी कलेक्शन में वैरायटी नहीं है। तो मैं आपको बता दूँ, उस कलेक्शन में वैरायटी इसलिए नहीं थी क्योंकि मैंने वो वीडियो बनाया था Meesho kundan jewellery haul पे। तो इसलिए उसमें जितनी भी ज्वेलरीज थी सारी कुंदन की थी, वो जो देखने में एक जैसी लग रही थी। तो उनका भी कोई फॉल्ट नहीं है वैसे। और आपने अगर तक, अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो आपको उसका लिंक या तो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या आई बटन पे मिल जाएगा, तो जल्दी से जाके वो भी आप देख लीजिए। तो मैं आज एक और jewellery haul लेके आई हूँ जिसमें मैं बहुत सारा कलेक्शन लेके आई हूँ, वैरायटी लेके आई हूँ और टोटल टेन पीसेज जो है मैंने मीशो से ऑर्डर किए हैं और सारे ही अलग अलग टाइप के हैं, कोई भी सेम नहीं है। तो चलो अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं और अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। So without wasting any time let's start our video. So हमारे पास है हमारा पहला पार्सल जिसमें मैंने मंगाया है द चीड़ चेड़ा बेस्ड राउंड नेकलेस वेड़ा ब्लू कलर का। और आप यहाँ साइड में पिक्चर देख सकते हैं, जो मैंने मंगाया है वो आपको साइड में दिख जाएगा। मुझे बिल्कुल सेम जो पिक्चर में दिखाया है बिल्कुल सेम चीज रिसीव हुई है। बहुत ही प्यारा सा ब्लू कलर का ये नेक पीस है और जो इसका ये वाला पेंडेंट है ना, जो सिर्फ अगर मैं सिर्फ ये हटा दूं और ये पेंडेंट बोलूँ तो बहुत हैवी है, मतलब अच्छी क्वालिटी का है, हैवी क्वालिटी का है। और इसमें स्टोन्स बहुत ज़्यादा अच्छे वाले स्टोन्स लगे हैं। और प्राइस आपको सबके स्क्रीन पे दिख जाएंगे, सारे ही थ्री हंड्रेड, थ्री फिफ्टी के अंडर ही है। मुझे प्राइस अभी सीरियसली बताऊँ मुझे बिल्कुल भी याद नहीं है, तो मैं प्राइस सारे स्क्रीन पे मेंशन कर दूंगी। और इसमें एक प्यारा सा आप देखो तो यहाँ पे ये ब्लू स्टोन लगा हुआ है और इस पे ना ये सारा फ्लावर प्रिंट हुआ हुआ है, आपको दिख रहा होगा I am sure screen पे। और ये बाकी सारे यहाँ पे स्टोन्स बहुत सुंदर है। और साइड में जो इसकी चेन है वो पूरी पर्ल की है और बीच में ब्लू, कुछ कुछ जगह पे ब्लू पर्ल डाले हुए हैं जिससे कि वो एक कॉम्बिनेशन बना रहा है। तो ये एक चोकर सेट है, आप साइड में मुझे देख सकते हैं इसको पहना हुआ, इसकी लुक कैसे आ रही है। और इसके इयररिंग्स मैं आपको दिखा देती हूँ, बहुत ही प्यारे, बहुत ही एलिगेंट से इसके इयररिंग्स हैं। ये देखो कितने प्यारे इसके इयररिंग्स हैं। अगर आप इयररिंग्स भी पहनते हैं ना तो बहुत ही क्लासी लुक देंगे, बहुत ही अच्छा। आप इसके इयररिंग्स विदाउट नेक पीस के खाली इयररिंग्स भी पहन सकते हैं क्योंकि इयररिंग्स भी बहुत अच्छे हैं। और जो इसका ये ब्लू कलर है ना, रॉयल ब्लू, ये रॉयल ब्लू कलर की वजह से सेट को बहुत ही रॉयल बना रहा है। रॉयल ब्लू ने अपने सेट को रॉयल बना दिया। I don't know मैं क्या कॉम्बिनेशन कर रही हूँ, बट यार रॉयल ब्लू कलर है और सेट भी बहुत रॉयल है। स्टोन्स बहुत ज़्यादा अच्छी क्वालिटी के हैं और बहुत अच्छी फिनिशिंग से लगाए हुए हैं, काफ़ी अच्छा है। प्राइस के अकॉर्डिंग बहुत अच्छा प्राइस है। और वेडिंग सीजन्स है, फंक्शंस है, तो आप किसी भी फंक्शन में इसको पेयर अप कर सकते हैं ब्लू ड्रेस के साथ, बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा ये। पसंद आएगा तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, जल्दी से जाके इसको बाय कर लेना।
ओके, सो ये है मेरे पास सेकंड पार्सल जिसमें मैंने जो नेक पीस मंगाया वो है स्क्वायर ग्रे पट्टी और ये ग्रे कलर का है, इससे मैं सब नाम से मैं समझ गई हूँ। तो मैं आपको नेक पीस दिखा देती हूँ। जो मैंने ऑर्डर किया है वो आप साइड में देख सकते हैं। तो जो पिक्चर में दिखाया है वो आप देख चुके हैं और जो मुझे रिसीव हुआ है वो मुझे ये रिसीव हुआ है। बहुत ही प्यारा सा ये चोकर सेट है और इसकी जो ये नीचे छोटी छोटी सी लटकन लटक रही है ना, ये मुझे बहुत ज़्यादा प्यारी लग रही है। बीड्स की क्वालिटी आप देख सकते हैं बहुत अच्छी है, शाइनिंग कितनी है बीड्स में। और जो इसका ये बीच का पेंडेंट है इसमें ये पूरे में स्टोन्स लगे हुए हैं और बहुत अच्छी क्वालिटी के स्टोन्स लगे हुए हैं, बहुत अच्छे फिनिशिंग से लगाए हुए हैं। और अगर मैं बात करूँ इसके वेट की तो ये पेंडेंट जो है जैसा पहले वाला हैवी था उसके अकॉर्डिंग ये थोड़ा लाइट वेट है, जिसकी वजह से ये सेट को बहुत ज़्यादा हैवी नहीं बना रहा है, क्योंकि इसमें हैंगिंग भी है। अगर ज़्यादा हैवी पेंडेंट लगता तो बहुत ज़्यादा हैवी हो जाता। तो आई थिंक उसके अकॉर्डिंग बहुत जस्टिस किया हुआ है। और ये इस टाइप से ऐसे गले में पूरा चोकर होगा और ये नीचे से आपके हैंगिंग्स आएंगी। साइड में आप देख सकते हैं वीडियो चल रहा है जिसमें मैंने इसको पहना हुआ है। और साथ में इसके इयरिंग्स भी हैं, बहुत ही प्यारे प्यारे से इसके ये इयरिंग्स है। जैसा बीच में पेंडेंट है उसके उसके जैसे ही सेम इयरिंग्स है और इसमें भी हैंगिंग्स लटक रही है और साइड में ये पूरा मोती वाला काम है। बहुत ही प्यारा है, बहुत ही अच्छा है। कलर इसमें आपको और भी मिल जाएंगे, आप इसका लिंक ओपन करेंगे तो आपको और भी कलर्स इसमें मिल जाएंगे। मुझे ग्रे कलर पसंद आया था, काफ़ी अच्छा कलर है, काफ़ी यूनिक सा कलर लग रहा है और प्राइस के अकॉर्डिंग बहुत अच्छा है। किसी भी पार्टी वगैरह में पहन के जाएंगे कोई नहीं कह सकता है कि आपने इतने प्राइस में लेके ये पहना है। बहुत ही अच्छी क्वालिटी की जो है ये नेक पीसेस हैं। मीशो ने आई थिंक अपनी क्वालिटी बहुत ज़्यादा सुधार दी है। और एक चीज़ और मैं बताती हूँ, जो आर्टिफिशियल ज्वेलरीज आते हैं ना, उसके जो इयरिंग्स के ये डक बोलो या डार्ट, मुझे नहीं पता इसको क्या बोलते हैं, जो ये अपने होल में जाते हैं, ये बहुत ही ना पतले पतले होते हैं। कई बार ये निकालते हुए या वो मुड़ के टूट भी जाते हैं। बट इस बार इतनी अच्छी क्वालिटी के है, ये बहुत ही ज़्यादा थिक वाले हैं कि ये इजीली कहीं नहीं जाएंगे, कहीं कुछ नहीं होगा। आप इसको आराम से स्टोर करके रख सकते हो। तो पसंद आ रहे हैं तो जल्दी से जाके इसको बाय कर लो। ओके, ये है मेरे पास थर्ड पार्सल। तो आप पिक्चर देख लीजिए कैसी है और पिक्चर के अकॉर्डिंग जो चीज़ मैंने मंगाई है ये मुझे बहुत ही यूनिक सा लग रहा था। मैंने मंगाया है ये प्रॉपर पर्ल वाला ये आ, सेट और इसका जो मुझे ये वाला डिज़ाइन है ना बहुत यूनिक लग रहा था। ये चोटी वाला पैटर्न है, ये पूरे जो यहाँ पे आप ध्यान से देखो तो ये जो पैटर्न क्रिएट किया हुआ है, ये चोटी जो हम बनाते हैं अपने बालों की वो वाला पैटर्न क्रिएट है पर्ल से पूरा। और बीच में एक बहुत ही प्यारा सा ये राउंड पेंडेंट दिया हुआ है, काफ़ी अच्छा हैवी पेंडेंट है और नीचे साथ में ऐसे ये लटकन भी जा रही है पर्ल्स की। और साइड में एक एक बड़ा पर्ल्स भी यहाँ पे लगाया हुआ है लुक को और इन्हांस करने के लिए, काफ़ी अच्छा है। बीच में यहाँ पे सारे ये सिल्वर स्टोन्स लगे हुए हैं, बहुत ही अच्छी पास से दिखाऊं तो बहुत ही अच्छी फिनिशिंग से लगा हुआ है, क्वालिटी बहुत अच्छी है।
आप अगर इसको ऐसे लगा के देखो तो कोई नहीं कहेगा कि ये 200 या 300 रुपए का है, कोई भी नहीं कहेगा। काफ़ी अच्छी है, पर्ल्स काफ़ी अच्छी क्वालिटी के हैं, बहुत अच्छे शाइन कर रहे हैं पर्ल्स और ये पेंडेंट भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। और मैं आपको इसके इयरिंग्स दिखा देती हूँ। ये है इसके इयरिंग्स। इयरिंग्स जो पेंडेंट है सेम वैसे ही इयरिंग्स है, इसमें भी नीचे हैंगिंग जा रही है। और आप जैसे का साइड में वीडियो देख रहे हैं तो मैं उसमें इयरिंग्स नहीं पहन पाई हूँ। उसका रीज़न ये है कि जो इसके पीछे के ये डार्ट्स जो भी है, ये इतना मोटा है ना मतलब ये मेरे इयरिंग्स के, सॉरी मेरे ईयर्स के होल में, ये मेरे पियर्सिंग में घुसे ही नहीं, क्योंकि मेरे होल्स बहुत छोटे हैं और ये इतना थिक वाला दिया हुआ है ना, अगर आपको यहाँ से दिख रहा हो तो ये बहुत थिक है जो मेरे इसमें एंटर नहीं हुए। तो इस वजह से मैं इसको पहन नहीं पाई, बट मैंने आपको ऐसे लगा के दिखाया है कि इसका लुक कैसा आएगा। अगर आप ये ये इयरिंग्स भी सिर्फ़ ऐसे पहन के जाओगे ना, बहुत ही रिच लुक देने वाले हैं, काफ़ी अच्छी क्वालिटी के हैं। आई I mean mean, मैं जस्ट ये बात बार बार बोल रही हूँ, बट येस मीशो ने क्वालिटी बहुत इम्प्रूव कर ली है, बहुत अच्छा हो गया मीशो। कम प्राइस में बहुत अच्छी वैरायटी क्वालिटी सब आपको प्रोवाइड कर रहा है, तो आप ये भी देख सकते हैं, जल्दी से जाके इसको बाय भी कर सकते हैं। सो, ये है मेरा फोर्थ नेक पीस जो मैंने मीशो से ऑर्डर किया है। पिक्चर आप देख लीजिए मैंने क्या मंगवाया। और आजकल मीशो जो चीज़ आप ऑर्डर कर रहे हो सेम चीज़ आपको रिसीव हो रही है। मीशो आजकल कोई घपला या कोई स्कैम नहीं कर रहा है थैंकफुली। तो यस, जो मैंने अपने पिक्चर में देख लिया है, मैंने जो मंगाया है वो ये है। बहुत ही प्यारा सा ये नेक पीस है और काफ़ी भरा हुआ है। आप गले में पहनोगे तो आप ऐसे देखोगे तो कितना भरा हुआ लुक दे रहा है। और कलर आप देख सकते हो बहुत ही प्यारा सा ये पीकॉक ब्लू कलर है और इसमें और भी बहुत सारे कलर्स अवेलेबल है अगर आपको और कोई कलर चाहिए हो तो। और इसमें साथ में आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये अंदर वाइट स्टोन है और इसके साइड में जो नीचे ब्लू कलर है वो साइड में पूरा ऐसे ब्लू कलर हुआ हुआ है और उसके बाद नीचे वाइट छोटे पर्ल्स है और साथ में ये ब्लू वाले हैंगिंग्स लगाए हुए हैं। तो काफ़ी अच्छा है, गला इससे आपका पूरा भर जाएगा, आप इसको शादी में पहन सकते हैं, काफ़ी अच्छा है ये मैच करेंगे। और काफ़ी हैवी है, मैं नहीं बोलूँगी कि बहुत लाइट वेटेड है ये, बहुत बहुत हैवी भी नहीं, बट या क्वालिटी बहुत अच्छी है कि ऐसा नहीं है कि आपको पहनने के बाद पता नहीं चलेगा, आपको बिल्कुल पता चलेगा कि आपने गले में कुछ पहना हुआ है। और इसके इयरिंग्स मैं आपको दिखा देती हूँ। बहुत ही प्यारे प्यारे से क्यूट क्यूट से ये छोटे छोटे से इयरिंग्स हैं जो देखने में बहुत अच्छे हैं और बहुत हैवी लग रहे हैं, बट बात बहुत अच्छी है कि बहुत लाइट वेटेड है, आपके कानों को फील नहीं होगा कि ये बिल्कुल हैवी है। बहुत ही प्यारे लग रहे हैं। सेट हैवी है तो इयरिंग्स बहुत अच्छे छोटे छोटे से बनाए हुए हैं क्यूट से, क्योंकि अगर सेट भी हैवी होगा इयरिंग्स भी बड़े बड़े होंगे तो वो लुक नहीं देंगे। तो अगर सेट अगर आपका हैवी है और इयरिंग्स उसके अकॉर्डिंग छोटे छोटे से ये बहुत प्यारे लग रहे हैं। और इसके भी जो ये डार्ट्स है ना पीछे बहुत थिक है। इस बार जो नेक पीसेस मैंने मंगवाए हैं इनको ट्राई करने में कसम से मेरे कानों में बहुत दर्द हो गया, क्योंकि इतने थिक थिक है ना कि मेरे होल में मुझे लिटरली फंसाने पड़ रहे थे, जो नहीं आए वो मैंने नहीं पहने और जो थोड़े बहुत भी मुझे चांस लगा सकते हैं उनको मैंने लिटरली फंसाया है तो मैंने इसलिए अभी कानों में कुछ पहना भी नहीं हुआ। आप देख सकते हो हल्के रेडनेस पे भी हो गए हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा थिक है। और इसके साथ मुझे एक मांग टीका भी मिला है और सेम जैसा इयरिंग्स का लुक है वैसा ही मांग टीका भी है। बहुत ही क्यूट है वैसे देखो ऐसे लगाया हुआ कितना क्यूट सा ये मांग टीका लग रहा है। तो ओवरऑल बहुत ही प्यारा सेट है, बहुत ही सुंदर सेट है। लुक आपने देख ली है, इसकी पहनी हुई कैसी आएगी, मैंने आपको साइड में वीडियो चला दी है, मैं आपको ऐसे भी लगा के दिखा रही हूँ कि कितना प्यारा है। कलर और भी बहुत सारे अवेलेबल है। टाइम बिल्कुल भी वेस्ट मत करना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जल्दी से जाके बाय कर लो क्योंकि स्टॉक आउट हो गया तो दोबारा बहुत मुश्किल है कि ये स्टॉक इन में आए, क्योंकि मीशो के प्रोडक्ट्स बहुत रेयर होते हैं कि स्टॉक आउट होने के बाद बहुत ही रेयर चांस होते हैं कि वो स्टॉक इन में आते हैं, आए, आएंगे भी तो I don't know कितना टाइम लग जाए, तो जल्दी से जाके इसको बाय कर लो। सो, ये है मेरे पास मेरा फिफ्थ नेक पीस जो मैंने ऑर्डर किया है। साइड में आप पिक्चर देख सकते हो। ये मैंने मंगवाया है एक पर्ल का नेक पीस और जैसा दिखाया गया है बिल्कुल एग्जैक्टली सेम है, जो पिक्चर में शो हो रहा है एग्जैक्टली सेम है। बट इसमें मुझे बस एक ड्रॉबैक ये लगा कि ये जो ये ऐसे स्ट्रिंग्स वाले, ये पर्ल्स वाले ये होते हैं ना, अगर आप इनको ये उलझ जाए और अगर इनको सुलझाने बैठो तो आपका दिमाग उलझ जाएगा। और अभी आप देख सकते हो कि जैसे ये ऑलरेडी उलझ चुका है, जो इसकी हैंगिंग्स है वो आधी ऊपर जा चुकी हैं। और जब मैंने इसको पहले पहनने के लिए ट्राई किया था तब भी ऐसा ही हुआ था, बहुत मुश्किल से मैंने इसको सेट किया था और अभी फिर ये उलझ गया है। नेक पीस बहुत प्यारा है, बस मुझे एक ही चीज़ इसमें गड़बड़ लगी कि ये बहुत उलझ रहा है। आप देख रहे हो अभी भी ना लिटरली समझ नहीं आ रहा है कि कहाँ पे क्या चला गया है। मैं एक ट्राई करती हूँ कि ये खुल जाए तो एक मिनट। ये हो गया है अभी और आप देख सकते हो इसका लुक ये कुछ इस टाइप से है कि आप इसको पहनेंगे तो ये गले में ऐसे पूरा भरा भरा सा आएगा और ये जो हैंगिंग्स है ये नीचे आएगी और हैंगिंग्स बहुत ही क्यूट क्यूट सी ये हैंगिंग्स है और बाकी पूरा पर्ल का है, बहुत ज़्यादा हैवी नहीं है, बहुत लाइट वेटेड है। पहनने के बाद आप बिल्कुल नहीं फील करोगे कि आपने कुछ ऐसा पहना है क्योंकि इसमें बहुत छोटे छोटे से पर्ल्स है और जो इसमें चेन यूज़ की की गई है वो भी बहुत पतली है, ज़्यादा हैवी थिक वाली चेन यूज़ नहीं की है। क्वालिटी के अकॉर्डिंग मैं बात करूँ तो मैं थोड़ा सा क्वालिटी से डिसअपॉइंट हूँ क्योंकि इसमें और अच्छी चेन थोड़ी सी हैवी यूज़ की जा सकती थी, क्योंकि इसका लॉक अभी मुझे ऐसा है कि अगर ऐसे हल्का सा भी स्ट्रेच हो जाएगा तो लॉक ओपन ना हो जाए। अदरवाइज लुक बहुत प्यारी दे रहा है, काफ़ी अच्छा है। क्वालिटी थोड़ी सी मुझे कम लगी और, और वैसे कोई कंप्लेन नहीं है। और यस, एक मेन कंप्लेन ये है कि अगर आप इसको ऐसे रख दोगे, क्योंकि ऐसे तो आप इसको डेफिनेटली नहीं रख सकते, आप इसको किसी बॉक्स में ऐसे करके कुछ रखोगे तो ये उलझ जाएगा और इसको सुलझाने में सीरियसली मेरा दिमाग दो बार उलझ चुका है अभी और एक बार पहनने के टाइम पे। तो अगर आप में इतना पेशेंस है कि आप सुलझा सकते हो तो आप इसको ज़रूर बाय कर लेना। मेरे में इतना पेशेंस नहीं है। और यस मुझे इसके साथ इयरिंग्स तो नहीं मिले हैं, मुझे इसके साथ मिला है एक ही क्यूट सा छोटू सा टीका, बहुत ही प्यारा सा क्यूट सा है, जो नीचे सेट में हैंगिंग लगी हुई है, उसी हैंगिंग का ये टीका बनाया हुआ है। और ऐसे मैं अगर ऐसे ये सिंपल एक ये टीका भी लगाती हूँ तो कितना क्यूट सा टीका है ये। और साइड में आपने पूरा लुक इसका ओवरऑल सेट का क्या लुक आएगा वो आपने ऑलरेडी देख ही लिया है। अगर आपको ये पसंद आ रहा है तो आप ज़रूर जाके बाय कर लीजिए। मेरी तरफ़ से ये रिजेक्टेड है क्योंकि थोड़ा सा क्वालिटी इसकी थोड़ी लो है और सुलझाना मेन प्रॉब्लम है कि ये उलझ रहा है। वो चीज़ मैं नहीं हैंडल कर पा रही हूँ। आप कर सकते हैं तो आप जल्दी जाके बाय कर लेना। कि नेक्स्ट जो मैंने मंगाया है ये है pink three stone set pink colour का है तो मैं समझ गई हूँ और यहाँ पे मैं आपको पिक्चर दिखा देती हूँ। और पिक्चर में आप देख सकते हैं प्राइस वगैरह सब मेंशन है और जैसा पिक्चर में दिखाया है इसका थोड़ा सा डिफरेंस मुझे कलर का लगा। अदरवाइज़ वैसे देखने में आप देखा, मैं आप देख लो पहले। देखने में लुक वाइज बिल्कुल सेम है बट जो कलर पिंक पिक्चर में दिखा रखा है थोड़ा सा डार्क पिंक ये वो वाला पिंक नहीं है, ये बहुत ही बेबी पिंक है। कैमरा में ये फिर भी ओके लग रहा है बट अगर मैं इसको सामने से देखूँ तो बहुत ही ना चटक वाला पिंक लग रहा है। बेबी पिंक भी नहीं बोल सकते, बेबी पिंक भी एक सटल कलर होता है, ये बहुत ही चटक से वाला कलर है। और बाकी इसका डिस्क्राइब मैं आपको करूँ तो इसमें ये तीन ऐसे बड़े बड़े पिंक कलर के स्टोन्स लगाए हुए हैं और तीनों पे फ्लावर का सेल्फ प्रिंट है। और चेन इसकी पर्ल की है, ये प्रॉपर वाइट है। वैसे तो पर्ल जो होता है वो थोड़ा सा येलोइश टोन में होता है, बट ये प्रॉपर वाइट कलर का चेन है। और नीचे इसमें पिंक कलर के ऐसे हैंगिंग है और साथ में ऐसे पर्ल लगाए हुए हैं। तो ये वाले पर्ल्स आप देख सकते हो, ये येलो स्टोन में है और ये वाइट टोन में है, जो दोनों बिल्कुल भी मैच नहीं कर रहे हैं। और अदरवाइज क्वालिटी भी थोड़ी सी इसकी बहुत ही लाइट वेटेड है। मुझे ये थोड़ा कम पसंद आया एक तो कलर की वजह से और थोड़ा सा लुक बहुत अच्छा है बट क्वालिटी भी इसकी थोड़ी सी लो लग रही है। मुझे बहुत ही हल्की क्वालिटी का है। और तीसरा ये वाले स्टोन और ये वाले पर्ल्स दोनों बिल्कुल भी मैच नहीं कर रहे हैं। या तो येलो लगाते या यहाँ भी वाइट लगाते तो मैच करते तो थोड़ा सा इसका थोड़ा मिसमैच है। और मैं आपको इसके इयरिंग्स दिखा देती हूँ। ये इसके इयरिंग्स है और इयरिंग्स जो सेट में बना हुआ है उसी के अकॉर्डिंग इसके इयरिंग्स बने हुए हैं। और इसमें भी आप देख सकते हो येलो कलर के पर्ल्स लगाए हुए हैं छोटे छोटे but I don't know set पे इन्होंने प्रॉपर वाइट पर्ल्स क्यों लगाए हुए हैं और चारों तरफ़ इसमें पूरा ये स्टोन का काम है। फिनिशिंग काफ़ी अच्छी है बट थोड़ा सा क्वालिटी और ये पर्ल्स के चक्कर में मैं थोड़ा डिसअपॉइंटेड हूँ।
अदरवाइज़ अगर आपको कुछ समझ में और इसमें कलर्स अवेलेबल हैं येस इसमें और भी चार से पाँच कलर अवेलेबल हैं। आपको पसंद आ रहा है तो आप जाके इसको बाय कर सकते हैं। या इतने प्राइस में आप इसको एक बार भी पहन के अगर आप इसको साइड कर देंगे तो आपका दिल नहीं दुखेगा। लुक इसकी काफ़ी अच्छी है बट मुझे तो ये कलर बिल्कुल नहीं समझ में जो कलर मैंने सोचा था आएगा उसके अकॉर्डिंग तो ये कलर बहुत ही ज़्यादा चटक सा है तो मेरी तरफ़ से ये रिजेक्टेड है। मैं आपको भी वैसे रिकमेंड नहीं करूँगी क्योंकि क्वालिटी इसकी थोड़ी सी लो है बट अगर आपको लगता है कि अगर आपको इसका डिज़ाइन या लुक पसंद आ रहा है और आप एक बार पहन के इसको थ्रो कर सकते हैं तो आप इसको ज़रूर बाय कर सकते हैं। ये है मेरा सेवेंथ पार्सल और ये मैंने आप पिक्चर देख सकते हैं, ये मैंने मंगाया है दीपिका पादुकोण वाला पर्ल वाला नेकलेस जो काफ़ी ट्रेंडिंग है। तो मैंने सोचा है कि अगर मीशो पे मिल रहा है तो लेट्स सी क्या डिफरेंस है या बिल्कुल सेम आता है। तो मैंने ये मंगा लिया है और ये मेरे को रिसीव हुआ है इस टाइप के दो पीसेस में। लाइक ये ऊपर वाला पीस अलग है जो ऊपर ऐसे दिया है और जो नीचे वो हैंगिंग दे रखी है वो इसमें अलग है। एंड अगेन ये भी सुलझाने वाला काम है क्योंकि ये पूरा ऐसे इसके अंदर ऐसे डल के आया है और पूरा मैंने इसको लिटरली बहुत टाइम लग गया था मुझे इसको सुलझाने में। और आप अभी भी देख सकते हो कि मैं इसको, ये पूरा उलझा हुआ है, ये मुझसे सेट नहीं हो रहा है अभी। तो आप वैसे आप इसको देख सकते हो, ये इस टाइप से है जो इसका नीचे वाला पार्ट है, इसमें फाइव लेयर्स दी हुई है। ऊपर की दो लेयर्स है, ये प्लेन चेन है और नीचे की लेयर्स है, इसमें आप देख सकते हो बीच में पर्ल्स हैं, फिर थोड़े गैप में पर्ल्स हैं, फिर थोड़े और गैप में पर्ल्स हैं। तो वो एक पैटर्न क्रिएट किया हुआ है कि आप इसको ऐसे पहनेंगे और उसके ऊपर वो चोक वो पर्ल वाला चोकर पहनेंगे तो ये एक पैटर्न क्रिएट करेगा। साइड में आप देख सकते हो मैंने इसको पहना है, तो आप पैटर्न देख सकते हो। तो एग्जैक्ट तो मैं नहीं बोलूँगी कि ये एग्जैक्ट लुक दे रहा है, क्योंकि ये चीज़ ना मुझे बहुत ऐसे आ रही थी तो मैंने इसको पीछे से टाइट करके वो लुक देने की कोशिश की है। तो ये मैं कह सकती हूँ कि कॉपी करने की बहुत हद तक कोशिश की गई है, बट कॉपी बहुत पूरे तरीके से नहीं हो पाई है। और एक चीज़ मुझे इसमें जो बिल्कुल नहीं पसंद आ रही है, ये I don't know ये क्या चीज़ है जो बहुत बड़े बड़े से ये हुक्स लगाए हुए हैं और वो पर्ल वाले इसमें भी ये बहुत बड़े बड़े हुक्स लगाए हुए हैं, ये मुझे बिल्कुल नहीं समझ में आ रहे हैं। ये आप देख सकते हो दोनों तरफ, ये मुझे बिल्कुल नहीं समझ में आए हैं। और ये पर्ल्स के अंदर जो आई थिंक चेन लगी है वो बहुत हार्ड है, आप देख सकते हो कैसे ये बेंड हो रही है अपने आप ही, बहुत ही स्टिफ वाली है कि ये ऐसे मैंने इसको लगाया है तो अगर ये मेरे को हल्का सा भी लूज होगा तो ये मेरे नेक का शेप बिल्कुल भी नहीं लेगा, ये अपना ही शेप क्रिएट कर रहा है जो ऑलरेडी है। और अगर ये लूज होगा तो ये यही शेप रखेगा, ये आपके नेक का शेप बिल्कुल भी नहीं लेगा।
तो या जस्ट इतना ही बोलूँगी कि कॉपी करने की कोशिश की हुई है, एग्जैक्ट सेम चीज़ तो बिल्कुल भी नहीं है। और कॉपी भी काफ़ी अच्छी वाली कॉपी नहीं की गई है। मुझे ये हुक हुक्स जो है ना, ये बड़े बड़े ये हुक्स येलो कलर के, ये मुझे बहुत ज़्यादा मेरी आँखों में खटक रहे हैं। अदरवाइज़ मैं फिर भी इसको अगर ये चीज़ ना होना तो मैं फिर भी, क्योंकि हो सकता है ना कि कभी आप बाल टाई अप करके इसको पहनो तो आपके पीछे नेक पे ये चीज़ें दिखेंगी जो बहुत ही ऑकवर्ड सी लगेंगी। तो अदरवाइज तो मुझे इसमें बाकी और कोई इशू नहीं लगा है। या थोड़ा सा बड़ा जैसे लुक दे रहा है, अगर वैसे आप इसको ऐसे सिंगल भी पहनो, अगर आप इसको सिर्फ ऐसे भी पहनो तो आप इसको ऐसे भी पहन सकते हो, सिर्फ आप ये भी पहन सकते हो और दोनों को मिला के भी पहन सकते हो। नेक पीस में आ, कोई कमी नहीं है, सिर्फ मुझे ये हुक्स नहीं समझ में आ रहे हैं, क्योंकि आप इसको अपना लुक दे के भी पहन सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि आपको सेम वही लुक क्रिएट करके पहनना है, और अगर वो लुक क्रिएट करके पहनना है तो वो भी पहन सकते हो। तो अगर पसंद आए तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके बाय कर लेना। मेरे को जो इसमें थोड़ा सा इशू लगा वो मैंने आपको बता दिया कि इसमें क्या प्रॉब्लम लगी। मुझे सिर्फ ये हुक्स खटक खटक रहे हैं और एक थोड़ा सा इसके अंदर की जो वायर की क्वालिटी है वो थोड़ी सी ठीक हो जाती तो और अच्छा हो जाता और बेटर हो जाता। अदरवाइज इतने प्राइस में ये चीज़ भी मिल रही है तो क्या ही बुरी डील है, कोई बुरी डील नहीं है, आप जाके बाय कर सकते हैं। So let's move on to my eight parcel, जिसमें मैंने मंगाया है बहुत ही प्यारा सा jewellery सेट। आप पहले यहाँ पे पिक्चर देख लीजिए और फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो पिक्चर जैसी आपने देखी है एग्जैक्टली सेम मुझे ये jewellery सेट जो है रिसीव हुआ है। आप यहाँ पे ये देख सकते हैं, बहुत ही प्यारा सा ये jewellery सेट है। इसमें इतने बड़े बड़े ये स्टोन्स लगे हुए हैं और बहुत ही अच्छी क्वालिटी वाले स्टोन्स हैं ये। और जो इसके नीचे ये पर्ल्स हैं <clears throat> रेड कलर के रूबी पर्ल्स, ये भी बहुत प्यारे हैं। फिनिशिंग आप देख सकते हो कितनी प्यारी है और गले पे ऐसे लगाया हुआ, आप साइड में पहना हुआ भी देख सकते हो और ऐसे गले पे लगा हुआ कितना प्यारा लग रहा है ये। ये एक <clears throat> प्रॉपर वो वाली वाइब दे रहा है कि आप इसको प्रॉपर एक मैरिज फंक्शन में पहन के जा सकते हो और कोई नहीं कह सकता है कि ये इतना सस्ता है। दूर से बहुत अच्छा शाइन कर रहा है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी है, फिनिशिंग से बहुत अच्छे स्टोन्स लगाए हुए हैं, बहुत ही प्यारा है। आई मीन जस्ट मुझे तो काफ़ी पसंद आया। और आप बैक से भी देख सकते हो, मैंने इसका उल्टा पार्ट किया हुआ है और अगर आप बैक से भी देखो तो ये ऐसा ही लग रहा है कि मैंने फ्रंट से पकड़ा हुआ है, बट वो बैक था और ये फ्रंट है। और इसके साथ में मुझे मिले हैं कि ये दो इयररिंग्स। इयररिंग ज़्यादा हैवी नहीं है सेट के अकॉर्डिंग, बहुत प्यारे क्यूट से छोटे छोटे से इयररिंग है और नीचे इसमें दो रूबी लटकी हुई हैं।
और <clears throat> सॉरी गाइस थोड़ा गला I don't know पता नहीं ख़राब हो गया एकदम से, बहुत खराश टाइप हो रहा है। <clears throat> और इसके साथ में मिला है मुझे ये मांग टीका और ये भी बहुत प्यारा सा क्यूट सा मांग टीका है। और ओवरऑल लुक आपने मुझे साइड में पहने हुए देख ही ली है कि कैसी इसकी आ रही है। और <clears throat> जैसा इसका इयरिंग है वैसा ही मांग टीका है, ना ज़्यादा बड़ा है, ना ज़्यादा छोटा है। तो ओवरऑल इस प्राइस में मुझे ये सेट बहुत ज़्यादा प्यारा लगा है। तो मेरे लिए तो ये डेफिनेटली अप्रूव्ड है और अगर आपको पसंद आ रहा है तो जल्दी से जाके बाय कर लेना। कलर आप इसका देख सकते हो कितना प्यारा और ऐसे कलर्स ना सब पे चलते हैं तो आप जल्दी से जाओ और इसको बाय कर लो। सो, अब मैं ओपन करने जा रही हूँ अपना नाइन्थ पार्सल और इसमें भी मैंने एक प्रॉपर jewellery सेट ऑर्डर किया है विद मांग टीका एंड एवरीथिंग जो आप शादी में पहन सकते हो। पिक्चर आप देख सकते हो यहाँ पर है जो पिक्चर है। और जैसा इस पिक्चर में दिखाया गया है एग्जैक्टली बिल्कुल सेम है मैं आपको दिखाती हूँ। तो आप देख सकते हो ये <clears throat> नेक पीस कितना प्यारा है। आ, मैंने ना ये नेक पीसेस ऑलरेडी पहले ही पार्सल आने से आने के टाइम पे ही ओपन करके देख लिए थे क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि कलर अच्छा नहीं आता है दूसरा प्रोडक्ट आता है तो ऐसा कुछ होता है मैं तो चेंज या रिटर्न करवा लेती हूँ पहले या वीडियो बनाने से पहले ही। तो इसलिए मैं सारे पहले ही देख चुकी हूँ। तो इसकी आप चीज़ देख सकते हो। मुझे जब मैंने इसको ओपन किया था तो मुझे इसके ये जो ग्रीन वाले स्टोन्स है ये राउंड वाले मुझे थोड़े कम पसंद आए थे क्योंकि कलर बहुत ही लाइट है और मैंने पिक्चर में बहुत डार्क देखा था। बट ऐसे देखो और पहनने के बाद देखो तो कलर कहीं से कुछ पता नहीं चल रहा है। बहुत ही प्यारा है, बहुत ही अच्छा है मतलब आपके गले को ये पूरा ऐसे भर देता है और बिल्कुल शादी वाली वाइब दे रहा है कि आप इसको शादी फ़ंक्शन में हैवी फ़ंक्शन में पहन के जा सकते हैं इजीली और बहुत अच्छा है ये आपके मतलब ड्रेस को बहुत अच्छा कॉम्प्लीमेंट करेगा क्योंकि चोकर तो वैसे भी ट्रेंड में ही रहते हैं। और इसके साथ में मुझे मिले हैं इयरिंग्स और मांग टीका। तो इयरिंग्स भी आप देख सकते हो, ये प्यारे प्यारे से चांद बाली टाइप इयरिंग्स है और बिल्कुल भी हैवी नहीं है कि आपके कानों में दर्द होगा। बहुत ही लाइट वेटेड इयरिंग्स है ये, साथ में इसमें नीचे इसमें भी इस तरीके से ये मोती लटके हुए हैं ग्रीन और सेम ही इसका मांग टीका है। तो ये है इसका मांग टीका, बहुत ही प्यारा सा चांदबाली वाला मांग टीका और काफ़ी अच्छा है। प्रॉपर ये एक हैवी लुक दे रहा है। ये वैसे हैवी नहीं है बट देखने में एक हैवी लुक दे रहा है कि आप प्रॉपर एक हैवी फ़ंक्शन में अच्छे से इसको पहन के जा सकते हो। मेरी तरफ़ से तो ये भी अप्रूव्ड है। अगर आप इसको इतने प्राइस में लेके दो से तीन बार पहन के आप किसी को दे भी दे तो आपके पैसे कहीं ख़राब नहीं जा रहे हैं। आपने इन्वेस्ट कर लिया, दो से तीन बार आप पहन चुके हो, दो से तीन फ़ंक्शन आप निकाल चुके हो। तो मेरी तरफ़ से तो सजेशन है कि आप जल्दी जाके इसको बाय कर ले, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो, अब ओपन करते हैं आज का लास्ट पार्सल। ये है आज का लास्ट jewellery सेट जो मेरे हाथ में है। और ना मोस्टली jewellery सेट में ना मुझे इसमें ऐसे गत्ते वाले डब्बे मिले हैं मतलब ऐसे स्टोरेज प्लास्टिक वाले स्टोरेज बॉक्स नहीं मिले हैं। <clears throat> जो मुझे थोड़ा सा ड्रॉबैक लगा बट कोई बात नहीं। तो आपने इस यहाँ पे पिक्चर देख लीजिए, मैंने ये ब्लैक कलर का दो नेक पीस वाला, एक छोटा और एक लंबा वाला नेक पीस मंगवाया है इसमें। ये भी एक शादी वाली वाइब दे रहा है और जैसा इसमें दिखाया गया है एग्जैक्टली मुझे सेम मिला है तो पहले मैं आपको छोटे वाला दिखा देती हूँ। ये है छोटे वाला जो चोकर सबसे ऊपर ऐसे ऊपर गले में आया हुआ है। इसमें बीच में एक <clears throat> ब्लैक कलर का ऐसे पेंडेंट है और साइड में मोती है। वाइट और ब्लैक कलर का डिज़ाइन क्रिएट किया हुआ है और मोती में आप शाइनिंग देख सकते हो, जो मोती वाली माला है बहुत अच्छी शाइन कर रही है। हैवी बिल्कुल भी नहीं है, मोती है, बस ये बीच वाला जो पेंडेंट है ये थोड़ा सा हैवी है और इसमें पूरा ब्लैक कलर का काम है, ब्लैक एंड गोल्डन और बहुत ही अच्छी क्वालिटी के स्टोन्स वगैरह सब लगे हुए हैं। अब मैं दिखाती हूँ आपको लॉन्ग वाला। तो इसके साथ में मिला है ये लॉन्ग वाला, जैसा कि चोकर है वैसा ही सेम ये लॉन्ग है, बस इसमें चोकर में एक सिंगल पेंडेंट है, इसमें ऐसे दो पेंडेंट आमने सामने दिए हुए हैं और पूरे में ऐसे लॉन्ग माला कि आप इसको पहने तो इस टाइप से कुछ रजवाड़ा जैसे लोग पहनते हैं ना, डबल उस टाइप का रजवाड़ा लुक आएगा। बहुत ही प्यारा है, क्वालिटी मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगी। ए, इतने प्राइस में आपको दो सेट मिल रहे हैं, मतलब आप इसको अकेला भी पहन सकते हो, उसको अकेला भी पहन सकते हो, दोनों को साथ में भी पहन सकते हो। दो सेट आपको मिल रहे हैं इतने प्राइस में विद इयररिंग्स। और इयररिंग्स भी आप देख सकते हो इसके इतने क्यूट से छोटे छोटे से ये इयररिंग्स है, स्टड टाइप्स इयररिंग्स है और आप खाली इयररिंग्स भी पहन सकते हो। मतलब आप एक सेट में तीन से चार काम कर सकते हो, कहीं पे आप सिंगल पहन के, कहीं पे डबल, कहीं पे लॉन्ग वाला, कहीं पे इयररिंग्स, किसी भी तरीके से आप पहन सकते हो। मुझे काफ़ी अच्छा लगा इतने प्राइस में गाइस। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जल्दी से जाके इसको बाय कर लीजिए। सो गाइज ये थे मेरे सारी कलेक्शन jewellery सेट की जो मैंने मीशो से मंगाई है। आपको कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना और जो आपको बाय करनी है आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, जल्दी से जाके बाय कर लेना। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और मेरे Instagram पे भी मुझे फॉलो कर देना। तो यार गाइज मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.